Hello traders and welcome to the studio. बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है बिकॉज Practice हम किस तरह से कर रहे हैं मार्केट में, ये बहुत ज़रूरी होता है। आज सैटरडे का दिन है, मार्केट क्लोज है पूरी तरह से एंड बैठे हुए थे तो हम थोड़ी सी Practice अपनी कर रहे थे G M D T U S D T के अंदर। तो कुछ मार्किंग्स वगैरह हमने इसके डे टाइम फ्रेम को मार्क किया है एंड लोअर पर क्या है कि ये जो स्विंग्स हमारे बने हुए हैं, इन स्विंग्स के ऊपर हमने कुछ अपना एक, अ, स्टॉप लॉस कंसीडर कर लिया और इसके ऊपर हम बैठे हुए हैं कि प्राइस का जो मूव है ना, ये नेक्स्ट स्विंग हाई तक जाना चाहिए। एक तरह से Practice है, कर रहे हैं। इसी एक चीज़ से आइडिया आया कि Practice जब हम लोग शुरू में किया करते थे ना, तो कई बार होता था कि बैक टेस्ट करते थे, बहुत बैक टेस्ट करते थे। बैक टेस्ट करने का प्रॉज और कॉन्स, मतलब उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस दोनों ही होते हैं। इस केस में अगर हम लोग बैक टेस्ट करते हैं ना, तो ये बहुत तरह से हेल्प तो कर देता है, लेकिन हेल्प नहीं भी करता है। और हम लोग इस इल्यूजन में रहते हैं कि हम लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं, बैक टेस्ट में सब कुछ अच्छा हो रहा है, लाइव मार्केट में जाएंगे तो अच्छा ही हो जाएगा क्योंकि बैक टेस्ट अच्छा है। लेकिन होता है जस्ट अपोजिट, क्योंकि हम इल्यूजन में थे, अपने मन में हम अंदर से सोच रहे थे कि हम बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं क्योंकि बैक टेस्ट अच्छा हो रहा है, और मार्केट में जाते हैं ना तो आपका लॉस ही होता है, स्टॉप लॉस हिट होता है। ऐसा होता क्यों है? देखिए, ये समझना पड़ेगा, क्योंकि ऑडियंस या फिर इवन ये भी कहिए आप कि जो नए लोग आ रहे हैं ना मार्केट में या मार्केट को सीखने, वो एक तरह का एक अजीब सी थिंकिंग के साथ आते हैं कि यार जाएंगे फटाक से सीखेंगे, दो दिन की, चार दिन की, दस दिन की क्लास लेंगे। या बहुत से लोग क्लास व्लास कुछ भी नहीं करते हैं, वो सीधे ऑप्शन में, फ्यूचर्स में चले गए। किसी को देखा है कि उसने लाख कमाए, डेढ़ लाख कमाए, एक दिन में कमाए, इतने कमाए, और वो चला गया, वो सीखने लगा। तो एक तरह की ये जो मानसिकता होती है ना, कहीं ना कहीं हम लोगों को मार्केट में पीछे की तरफ लेकर के जाती है। अगर आगे की तरफ बढ़ना है तो इसको भी एज अ प्रोफेशन लेना होगा। जैसे एक स्टूडेंट होता है ना, वो अपनी बुक्स को, अपने सिलेबस में आई एक एक चीज़ को अच्छे से पढ़ने की कोशिश करता है। ये जो जल्दबाजी होती है ना, अभी भी आपने देखा होगा कि जो वीडियो में हमने अपना टाइटल दिया, टाइटल जो हम इसके अंदर शायद डालेंगे, तो वो किस तरह से एक, अ, जो Website है वो कैसे हेल्प कर सकती है एक ट्रेडर को Practice करने में, प्राइस एक्शन की Practice करने में। तो बहुत बार होगा कि लोग अभी ये जो हम बातें करें उसको स्किप करके वो सीधे आगे की तरफ बढ़ जाएंगे, हटाओ फटाक से Website पर चलते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कि जानना ज़रूरी होता है। सबसे पहली तो उस Website की ज़रूरत ही क्यों पड़ी हमको, क्या रीज़न है? अगर वो Website नहीं होगी या उस Website पर हम नहीं जाएंगे तो क्या काम नहीं चलेगा? बहुत हद तक इन सारी चीज़ों को हम लोग इग्नोर करना कोशिश कर देते हैं कि इसको इग्नोर करना स्टार्ट कर देते हैं। इग्नोर मत कीजिए। देखिए, छोटी से छोटी भी चीज़ है ना, उसको साथ में ले करके आगे की तरफ बढ़िए, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। अब अगर हम बैक टेस्ट के टॉपिक को ही पढ़ना चाहते हैं, समझना चाहते हैं ना, तो यकीन मानिए पूरा का पूरा दिन चला जाएगा बैक टेस्ट में कि बैक टेस्ट एक्चुअली होता क्या है। बैक टेस्ट ये कभी डिसाइड नहीं करेगा कि आपका फ्यूचर बिल्कुल जैसा आप देखोगे बिल्कुल वैसा ही आप, आपकी वो स्ट्रेटजी सिस्टम काम करेगा। अब एज अ ट्रेडर हम लोग समझते हैं कि बैक टेस्ट के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं। अब फर्स्ट है बैक टेस्ट के एडवांटेजेस क्या क्या हो सकते हैं। No risk of losing capital, हमारे पास कोई रिस्क नहीं होगा लूज करने के लिए कैपिटल, क्योंकि एक वहाँ पर हमारे पास वर्चुअल मनी होता है, नहीं भी है तो हम लोग पेपर के ऊपर लिख लेते हैं अपना, तो कुछ कैपिटल तो है नहीं, ये अच्छी बात है।
ट्रेड को एक डायरेक्शन मिल सकता, एक ट्रेडर को डायरेक्शन मिल जाता है कि उसने बैक टेस्ट कर लिया, बैक टेस्ट में क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, पॉसिबिलिटीज़ उसने देख ली, कितना हमारा लॉस हो सकता है कितना प्रॉफिट हो सकता है। तो इससे क्या है ना, फ्यूचर में उसको अपना एक डायरेक्शन मिल जाता है। थर्ड नंबर है ability to adjust the strategy. अब अगर स्ट्रेटजी में कुछ हमारी ऊंच नीच है या हमें नहीं अच्छा लग रहा है या कुछ गड़बड़ है तो हम उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं कि नहीं, इसको यहाँ से ट्वेंटी से हटा करके थर्टी एम ए लगा दीजिए आप। थर्टी के बाद में हमने जो क्रॉसिंग एवरेज लगा रखी है वो फिफ्टीन थी, इसको हटा करके हम फिफ्टी कर दे रहे हैं। तो ऐसे हमने अपने सिस्टम को थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया। तो ये एबिलिटी रहती है कि हम अपनी स्ट्रेटजी को एडजस्ट कर सकते हैं। ये भी अच्छी बात है, बैक टेस्ट में हमको पता चल जाएगा। तो ये लाइव मार्केट में अगर हम करने जाएंगे ना तो हो सकता है उससे कुछ ना कुछ रिजल्ट्स हमको बैक टेस्ट में मिल जाए। Help traders understand the market. एक ट्रेडर को मार्केट अंडरस्टैंडिंग थोड़ी बहुत बन जाती है, बैक टेस्ट वो कर लेता है ना, समझ में आता है। जो नाइन पी एम की कैंडल है वो इंपॉर्टेंट होती है, डे टाइम फ्रेम के लेवल्स कितने इंपॉर्टेंट होते हैं, तो उसकी एक अंडरस्टैंडिंग बन जाती है, थोड़ा सा हेल्प मिलती है उसको लाइव मार्केट में काम करने में। तो ये तो इसके एडवांटेजेस हो गए। अच्छा, सिर्फ इतने ही नहीं, काफ़ी सारे एडवांटेजेस हैं, ये मेन एडवांटेजेस हैं जो कोशिश की है फोर पॉइंट्स में आपके क्लियर हो जाए, और ज़्यादातर इसमें क्लियर ही हो चुका है। जितने भी एडवांटेजेस हैं इन चार पॉइंट्स में सारे के सारे क्लियर हो गए। अच्छा, डिसएडवांटेज क्या होगा इसका, अब देखिएगा, इसको सही से समझिएगा। डिफिकल्ट टू अवॉइड बायस। अब बायसेस में क्या होता है, एक पूर्वानुमान लग जाता है आपको। हम अगर टाटा स्टील को ट्रेड करना नहीं चाहते, हम टाटा स्टील को हम सिर्फ बैक टेस्ट करना चाहते हैं, और हमने यहाँ पर देखा कि ये नाइन फिफ्टीन है, ये सब बन गया। अब हमें मालूम है ना कि आगे इतनी सारी कैंडल्स फॉर्म हो गई हैं, अब आगे क्या हो सकता है, तो हम पूर्वानुमान हमको लग चुका है कि प्राइस हमारा नीचे की तरफ नहीं गिरा, ये ऊपर जाने के बाद में साइडवे हो गया। तो जो हम बैक टेस्ट करेंगे ना, कहीं ना कहीं इससे रिलेटेड ही करेंगे। प्राइस अगर ऊपर गया तो आप कोशिश, आप देखिएगा अपने आप को, जब आप बैक टेस्ट करते होगे, अगर आप बैक टेस्ट करते होगे तो आपको लग जाता होगा प्राइस अगर ऊपर गया ना तो आप उसके अंदर बाइंग के ही सिम्टम्स फाइंड करते रहते हो, क्योंकि वो नीचे तो गिरा ही नहीं है। अब आप बेवकूफ़ थोड़ी ना हो कि उसमें, उसके अंदर आप सेलिंग की अपॉर्चुनिटी फाइंड करोगे। तो एक तरह से पूर्वानुमान लग जाता है कि प्राइस हमारा ऊपर की तरफ गया तो आपका सिस्टम हमेशा काम करेगा। कोई इंडिकेटर लगा लो, सारे इंडिकेटर आपके काम कर जाएंगे। यहाँ पर लगा लो कुछ भी, प्राइस हमारा ऊपर चला गया तो एक पूर्वानुमान हमको लग गया है, एक बायसेस हमारा बन गया है कि क्या होगा। तो ये थोड़ा सा बायसेस को अवॉइड करना मुश्किल हो जाता है। अब at risk of data dredging, data dredging का मतलब आप सिंपल लैंग्वेज में आप ये समझ सकते हो, बाकी इस वर्ड को गूगल कर लीजिएगा, आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा, ज़रूरत फिलहाल नहीं पड़ेगी इसकी। डाटा ड्रेजिंग का मतलब कि आप ये समझ लीजिए कि आपके पास बहुत सारा डाटा हो गया, बहुत सारा डाटा हो गया, अब आपको उस डाटा को एनालाइज करना, किस तरह से आपके सिस्टम में वो रिलाई कर रहा है, हाइपोथेसिस क्या बन रही है आपकी, बहुत सारा डाटा हो गया है, कैसे इस सारे डाटा को हम लोग अपने सिस्टम के लिए प्रॉफिट में ला सकते हैं, या फिर पिछले दो साल तीन साल का हमने बैक टेस्ट कर लिया, तीन साल का डाटा आपके मन में चल रहा है, कब आपका स्टॉप लॉस गया, कब टारगेट, अब इसको आप लिख रहे हो, एक एक चीज़ उसको थोड़ा सा एनालाइज करना मुश्किल होता है, तो इसमें एक रिस्क रहता है। अब थर्ड है difficult to control all factors. अब फैक्टर्स का मतलब क्या होता है, इसको ऐसे समझिए आप कि बैक टेस्ट को आपने जब किया तो बैक टेस्ट के अकॉर्डिंग आपके इतने प्रॉफिट हुए, इतना लॉस हुआ, या फिर बैक टेस्ट आपने थर्टी डेज़ का किया उसमें ट्वेंटी फाइव डेज़ आपको प्रॉफिट हुआ, ये ट्वेंटी फाइव डेज़ प्रॉफिट हुआ, फ्यूचर में हमें प्रॉफिट होगा इसकी गारंटी नहीं होती है।
बैक टेस्ट इसीलिए देखिए जो चीज़ें हम, जो हम काम करवाते हैं उसमें बैक टेस्ट नहीं होता, प्रोसेस इसलिए थोड़ा सा लंबा होता है कि एक एक चीज़ जो भी एक काम हम आपको करने के लिए देंगे या किसी सिस्टम के ऊपर हमने आपसे कहा कि आप हमें होमवर्क अपना कंप्लीट करके दीजिए, तो वो लाइव मार्केट में होगा, बैक टेस्ट नहीं होगा। मार्केट चल रही है उसमें देखो क्या हो रहा है, फिर जो नेक्स्ट क्लास होगी तो फिर उसके ऊपर डिस्कशन होता है, थोड़े थोड़े छोटे छोटे पॉइंट्स निकलते हैं, वो ज़्यादा हेल्पफुल करते हैं। वरना बैक टेस्ट करना कौन सा मुश्किल है, वो तो हमारे लिए आसान है, क्योंकि फिर तो हम जो भी स्ट्रेटजी बताएंगे बैक टेस्ट में तो सारी की सारी पास हो जाएंगी। मेरे लिए अच्छा है लेकिन आपके लिए अच्छा नहीं है। या जो भी प्रोजेक्ट वर्क होते हैं ना, तो जो भी अटेंडीज होते हैं प्रोजेक्ट वर्क के, तो उनके लिए अच्छा नहीं है। ज़रूरी है कि जो भी काम हम करवाएं तो उसको लाइव मार्केट से हम रिलेट कर पाएँ। छोटी से छोटी जो फॉर्मेशन होती है ना, एक कैंडल की भी अगर कोई फॉर्मेशन, तो आप उसको लाइव मार्केट में टेस्ट करो। लाइव मार्केट में टेस्ट करना और बैक टेस्ट करना डेड चार्ट्स के ऊपर, मतलब ज़मीन और आसमान का फर्क बन जाता है। ये कुछ disadvantage, difficult to include all costs. मेरे पास थाउजेंड रुपीज़ की कैपिटल से हमने स्टार्ट किया, अब आज हमारा चल रहा है नाइन्टी नंबर का ट्रेड। उसके नाइन्टी नंबर के ट्रेड पर आते थे मेरे पास कितनी कॉस्ट बची, कितना मेरा कैपिटल कितनी बची, हम रिस्क कितना लेंगे, अभी तक हमने कितना प्रॉफिट किया, अभी तक हमने कितना लॉस किया, ये सारी चीज़ें एक तरह से जो कॉस्ट होती है ना उसको इंक्लूड, मतलब उसको आप एनालाइज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। कॉस्ट को आप इंक्लूड नहीं कर सकते, थोड़ा सा मुश्किल बन जाएगा, बहुत हेक्टिक हो जाता है जब हम लोग बैक टेस्ट करते हैं। आज जिस Website के बारे में हम बताएंगे ना आपको, उसमें ये बैक टेस्ट की सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएंगी आपकी। ये कर आप ट्रेडिंग व्यू पर भी सकते हो। कैसे करना है देखिए, जैसे कि यहाँ पर देखिए रिप्लाई का बटन लिखा है, इस पर आप क्लिक कर दो और ये लाइन आ गई, ये कट कर देगा। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम है यहाँ पर देखिए। लेकिन क्या होगा ना, यहाँ पर test your strategy with intraday bar replace, आपको प्रो सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा इसका। अपग्रेड कीजिए तो देखिए कितना है, फोर्टीन डॉलर, मतलब कि फिर यहाँ पर आप पैसा खर्च करिए, हज़ार पंद्रह सौ रुपये मंथ का जाएगा अगर सबसे कम भी आप लोग। तो इसका एक दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है, सिंपली हम चले जाएंगे गूगल पर। गूगल पर गूगल ओपन हो जाइए। गूगल पर जाने के बाद में सीधे आप गो चार्टिंग कर दो, गो चार्टिंग ये है ना, गो चार्टिंग की Website पर आप चले जाओ। अब सीधे आप चले जाइए चार्ट्स पर, इक्विटी चार्ट से सीधे इक्विटी। अब इक्विटी में ये ऑप्शन वगैरह सब डिसमिस कर दीजिए। देखिए इतना आपके पास एक निकला। अब ये रेडी है आपके बैक टेस्ट के लिए। बैक टेस्ट लाइक अब जैसे हमें मान लीजिए यहाँ पर रिलायंस ओपन कर लेते हैं, रिलायंस इंडस्ट्रीज ओपन है। अब फटाक से आप जितना चाहो पीछे चले जाओ, ये लीजिए, हमें याद भी नहीं रहेगा कि आगे कौन सा चार्ट मेरे पास था कौन सा नहीं है। अब हमें करना है बैक टेस्ट इसका। यहाँ से बार रिप्ले पर जाइए, ये हो गया। अब double click to select candle, to यहाँ पर डबल क्लिक कर दीजिए, सारी कैंडल्स गायब हो गई। अब देखिए आपके पास डाटा कब का है, सेकेंड ऑफ अक्टूबर से पहले का डाटा है, उसके बाद का नहीं है। अब सिंपली यहाँ से हम लोग क्या कर देंगे ना, क्लिक करते चले जाएंगे। आप इसको या तो यहाँ पर ये जो बटन बना हुआ है इसको आप प्ले करके छोड़ दो तो धीरे धीरे कैंडल्स अपने फॉर्म होती रहेंगी, अदरवाइज ये आपको क्लोज प्राइस दिखा देगा कैंडल्स का कि आगे क्या हो सकता है। तो सीधे आप एक बार क्लिक कर दो, वापस से पॉज कर दो इसको, ये प्राइस वहीं पर रुक जाएगा। आपको कुछ और एनालिसिस करनी आप कर दो कि अब ये देखिए एक स्विंग पॉइंट बन गया, फिर से प्राइस को क्लोज कर दो। ए ये आपका बन गया, ये कैंडल्स फॉर्म हो गई। ये थ्री पी एम की कैंडल हमारी बनी है। देखिए वॉल्यूम्स कितनी आई थी, कि प्राइस कैसा बना था, एग्जैक्ट वैसा ही बना देगा। अब हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट डे से। चलिए अब यहाँ पर आ जाते हैं, थ्री फिफ्टीन की कैंडल बन गई और ये थ्री फिफ्टीन की कैंडल, मतलब अब ये नया दिन आ गया हमारे पास, नाइन फिफ्टीन की कैंडल। अब सिंपल हमें चाहिए कि हमें अगर इसको बैक टेस्ट करना है तो हम कैसे करेंगे। हम चाहते हैं कि नाइन फिफ्टीन की कैंडल जिधर ब्रेक हो, या फिर एक सिस्टम हम आपको बताते हैं कि नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल जिधर ब्रेक होगी ना, हम उधर से ट्रेड अपना कर लेंगे। सिंपल से देखिए एक सिस्टम है बिल्कुल, नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल का हम वेट कर लेंगे और नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल जिधर ब्रेक होगी ना, हम उधर से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। तो नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल के बनने का वेट कर लीजिए। नाइन थर्टी हो गई, नाइन थर्टी फाइव एंड नाइन फोर्टी और एक कैंडल हमारी नाइन फोर्टी फाइव। ओके, ये बनी, ये कैंडल फॉर्म हो गई। अब हम यहाँ पर मार्किंग्स कर लेते हैं अपनी, लाइंस पर जाएंगे और सीधे हॉरिजॉन्टल लाइंस, तो इसको हमने मार्क कर लिया और हाइस को ले लेते हैं, मैग्नेटॉन है, लाइंस, हॉरिजॉन्टल लाइंस, ये लीजिए, ठीक है, वाइट वाइट कलर हो गया दोनों का। अब हम नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल जिधर ब्रेक होगी हम ट्रेड अपना एग्जीक्यूट करेंगे। अब बैक टेस्ट नहीं करें, लाइव मार्केट, एक तरह से लाइव मार्केट का ही एक्सपीरियंस आपको देगा। अब हम शॉर्ट साइड की तरफ चले गए, मतलब इसके नीचे हमने शॉर्ट किया इसको, यहाँ पर देखते हैं क्या होता है। प्राइस नीचे की तरफ है, डाउन साइड अगेन देखिए अप साइड की तरफ चला गया, उसी जगह पर कंसोलिडेट हो रहा है और price up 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 में गया, अप में गया, अप में गया। फिर से क्या हो रहा है, सपोर्ट ले लिया करके इसने नाइन फोर्टी फाइव से, फिर से प्राइस हमारा अप में, मे भी ये नीचे ही गिर जाएगा। हाँ, इनके सही नहीं लग रहे हालत, ये नीचे ही हो सकता है गिर जाए। क्या टाइम हो गया है, बारह पचास, मतलब मार्केट अभी तक पूरी देखिए साइडवे मूव है, पूरा साइडवे मूव, ये देख रहे हैं, पूरी तरह से लाइव मार्केट का एक्सपीरियंस आपको ये देगा, बहुत हेल्प कर देगा आपकी ये मार्केट को Practice करने में। देखिए नाइन फोर्टी फाइव के नीचे आ गया, अब ये गिर जाएगा, गिर गया, चला गया, तीन बज गया और तीन के बाद में ये थ्री ट्वेंटी, थ्री ट्वेंटी फाइव और ये कैंडल हमारी क्लोज हो गई। अब ये नेक्स्ट डे की कैंडल फॉर्म, नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल को हमने मार्क कर लिया, ये वाली, ओके, ये बन गई नाइन फोर्टी फाइव की कैंडल। अब ये जिधर ब्रेक होगी हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे अपना, उसी जोन में साइडवे है। अब ये स्विंग जाना चाहिए यहाँ से, ये चला गया, आपका स्टॉप लॉस चला गया। अब इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, अपना मॉडिफिकेशन, आप देखिए प्राइस ने ऊपर की तरफ ब्रेक कर दिया तो कितनी स्पीड से निकल गई, नीचे की तरफ ब्रेक किया एसएल गया, फिर से देखिए प्राइस ने अप साइड की तरफ ब्रेक किया, फिर ये ऊपर चली गई। इस तरह से कोई भी एक सिंपल सी स्ट्रेटजी के ऊपर अगर हम लोग काम करना चाहें तो कर सकते हैं। आपको बैक टेस्ट करना है, आपको इसके ऊपर कोई स्ट्रेटजी डेवलप करनी है, या फिर देखना है कि लाइव मार्केट में आपकी जो साइकोलॉजी वो किस तरह से वर्क करती है, यहाँ पर सिंपली आपको समझ में आ जाएगा।
बस अब आपको करना क्या है ना, इस Website का या इस सिस्टम का एक सही तरह से Use करना आप सीख जाओ, इसके आगे और कुछ नहीं चाहिए। वीडियो अगर अच्छा लगा तो उसको लाइक कीजिए, नीचे एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा एंड अगर चैनल पर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज इससे बहुत मोटिवेशन हमको मिलता है और थोड़ा सा आपकी तरफ से एक सपोर्ट भी हमें फील होता है। थैंक्स एंड अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए good bye and we will meet again.